हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सरसाइज 12.1 करेंगे, चैप्टर 12 ratio and proportion. इसका क्वेश्चन नंबर हम लोग थ्री देखेंगे। एक्सरसाइज 12.1 का see the figure and find the ratio of. हमें ये फिगर देखनी है और ratio बतानी है हमें, जो कि ए बी सी पार्ट में दी गई हैं। तो पहले हम इस फिगर को ध्यान से देखेंगे कि इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। इसमें ट्रायंगल है, स्क्वायर है और सर्किल है। तो सबसे पहले हम सॉल्यूशन में लिख लेते हैं, सॉल्यूशन में हम लिख लेते हैं कि number of triangle, number of triangle हमारे कितने हैं। तो हम लिखेंगे solution question number three. Solution three का क्या है, नंबर ऑफ triangle. Triangle इसमें कितने हैं, एक, दो और तीन। तो हम लिखेंगे number of triangle. Number of triangle कितने थे इसमें, वन टू थ्री, राइट। अब हम देखेंगे नंबर ऑफ स्क्वायर्स, तो हम लिखेंगे number of square. Number of square हमारे कितने हैं, काउंट करेंगे, वन और टू, तो टू हमारे स्क्वायर है। एंड देखेंगे नंबर ऑफ सर्किल्स, तो हम नंबर ऑफ सर्किल हमारे कितने हैं, वन टू, टू सर्किल है, तो लिखेंगे number of circle. Number of circle हमारे कितने हैं, वन और टू, तो टू लिख देंगे, राइट। अब ए पार्ट में वो हमसे कह रहा है number of triangle to the number of circle inside the rectangle. कह रहे हैं number of triangle to the number of circle inside the rectangle, मतलब कि ट्राइंगल का ratio हमें बताना है और सर्किल का। तो हम देखेंगे कि सबसे पहले इसमें क्या लिखा हुआ है, जो चीज़ पहले दी होती है उसको हम क्या लिखते हैं, ऊपर लिखते हैं, और जो चीज़ बाद में दी होती है उसको हम नीचे लिखते हैं। तो हम ए पार्ट डालेंगे, तो हम लिखेंगे नंबर ऑफ triangle अपॉन क्या लिखेंगे, number of circle, number of circle. तो triangle, number of triangle हमारे पास कितने हैं, थ्री है, तो हम थ्री लिख देंगे। सर्किल कितने हैं, टू है, तो टू लिख देंगे। और ratio को हम कैसे लिख सकते हैं और हम इसे कैसे लिख सकते हैं, थ्री ratio टू। तो आंसर आपका इस तरीके से भी दे सकते हैं और इस तरीके से भी दे सकते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम।
बी पार्ट पे। बी पार्ट क्या रहा है? Number of square to all the figure inside the rectangle, मतलब जितनी भी इसके अंदर फिगर हैं उनका ratio, और ऊपर किसका आएगा? स्क्वायर का आएगा। इसमें टोटल कितनी है हमने ये लिख रखी है, तीन और दो पाँच और दो सात, यानी कि सेवन है इसमें। काउंट कर लो, one two three four five six seven. तो हम लिखेंगे बी पार्ट। बी पार्ट के लिए हम लिखेंगे नंबर ऑफ स्क्वायर, लिखेंगे number of square upon all the figure inside the rectangle, all the figure, figure inside rectangle. तो नंबर ऑफ स्क्वायर हमारे कितने हैं? टू, और ऑल द फिगर, ये ट्रायंगल, स्क्वायर और सर्किल, ये सब मिला के हमारे कितने हो रहे हैं? तीन और दो पाँच और दो सात। इनको हम ऐड कर लेंगे, है ना। Three plus two plus two, इन सबको हम ऐड कर लेंगे तो कितना आएगा? सेवन। तो यानी कि ऑल फिगर हमारी कितनी है इसमें? सेवन है, यानी कि टू अपॉन सेवन, और हम इसे क्या लिख सकते हैं? Two ratio seven, right. Next part है इसका third part, number of circle, number of circle to all the figure inside the rectangle. तो सी पार्ट में कह रहा है नंबर ऑफ सर्किल, तो हम ऊपर लिख देंगे number of circle upon all the figure, कह रहा है ना all the figure inside rectangle, तो यही लिख देंगे all the figure inside rectangle. तो सर्किल कितने हैं हमारे? टू, और ऑल द फिगर हमारी कितनी है? ट्रायंगल, स्क्वायर और सर्किल टोटल को हम ऐड कर देंगे, तीन और दो पाँच और दो सात, यानी कि ये भी कितनी है? Two upon seven. सर्किल हमारे टू है, राइट। तो इसका भी आंसर क्या आ जाएगा हमारा? Two ratio seven. तो यही इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।